नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी? आई होप आप सभी ठीक होंगे। हमेशा की तरह आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल Inspiring agricon tech पर। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे इन्फॉर्म कर दूँ, I C R exam dot net की तरफ से यहाँ पे ऑफिशियल नोटिस निकला है। यहाँ पे जो नोटिस निकला है, यहाँ पे आपको इन्फॉर्म किया गया है, एप्लीकेंट लॉगिन का ऑप्शन आपके पास आ गया है जो कि आई सी आर की वेबसाइट पे है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, as per court direction portal is open to make the correction in category if any for all candidates before the ranks are finalised and announced. यहाँ पे सबसे पहले तो आपको मैं बता दूं, आपका डाउट्स क्लियर कर दूं कि आपका रैंक अभी नहीं निकला है आईसीआर की तरफ से। यहाँ पे सिर्फ आपका क्या हुआ है, जो एप्लीकेशन, एप्लीकेशन लॉगिन का है वो ऑप्शन आपके पास यहाँ पे आ गया है। तो इसके बाद अगर हम बात करें, जो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जो एप्लीकेशन नंबर है यहाँ पे, जो एप्लीकेशन लॉगिन के लिए यहाँ पे आ रहा है, तो अभी आप इसको लॉगिन नहीं कर सकते हैं। आपको लॉगिन तब करना पड़ेगा जब आपकी ईमेल पे आपका जो एप्लीकेशन नंबर है और पासवर्ड है वो आ जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो, उससे पहले आप यहाँ पे लॉगिन नहीं कर सकते हो। तो आपको एक लॉगिन एप्लीकेशन नंबर आएगा और आपको पासवर्ड आएगा, जो आपकी ईमेल आपने आईसीआर के, जैसे आपने आईसीआर का फॉर्म फिल किया है, उस वहाँ पे आपने जो ईमेल फिल की है उसी ईमेल पे आपको ये एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड आएगा। उसी के बाद आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, लॉगिन आपको करना किस लिए है। यहाँ पे all candidates candidate must visit W W W dot I C R exam dot net to make correction in category P C U P S status. यानी कि अगर आपको करेक्शन करनी है पी सी यानी कि फिजिकल चैलेंज्ड, यानी कि अगर आप दिव्यांग हो तो आपको वहाँ पे करेक्शन करनी है फॉर्म पे, तो आप यहाँ पे कर सकते हो लॉगिन करके। और यू पी एस स्टेटस अगर आपको चेंज करना है, अगर आपकी जो स्टेट है वो यू पी एस स्टेटस में आती है तो आपको वहाँ पर चेंज करना पड़ेगा। यानी कि यहाँ पर मैं बता दूँ, कुछ स्टूडेंट्स ने यहाँ पर गलत फिल कर दिया है, जैसे एप्लीकेशन फॉर्म जैसे आईसीआर के रिलीज़ हुए थे उसमें गलत फिल कर दिया है यूपीएस स्टेटस, तो आपको यहाँ पे करेक्शन कर देनी है। यहाँ पे जो यूपीएस स्टेटस में जो स्टेट्स आती हैं उसके आ, उसके नाम मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिए हैं, आप जल्दी से डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट चेकआउट कीजिए। जो भी यूपीएस स्टेट्स हैं तो वहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर आपकी स्टेट यूपीएस में आती है तो आपको यहाँ पे यस कर देना है, अगर नहीं आती है तो आपको नो कर देना है। तो ये अपडेट था आईसीआर की तरफ से। और दूसरा आपका यहाँ पे डाउट्स भी होगा कि जो आपका रैंक है, जो मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स हैं उनके मैसेज भी मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा आए हैं कि आपका रैंक कब तक आना है। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, पाँच नवंबर से पहले तो कोई भी चांसेस आपके नहीं है कि रैंक आपका आएगा। और दूसरी बात, जो आपको यहाँ पे करेक्शन करनी है पीसी और यूपीएस स्टेटस फिल करने की, तो वो आपको पाँच नवंबर से पहले पहले आपको करेक्शन करनी पड़ेगी। और वो करेक्शन आपकी तभी होगी जब आपकी ईमेल पे आपका एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड वहाँ पे आएगा, तभी आप करेक्ट करेक्शन कर सकते हो, अदरवाइज़ आप नहीं कर सकते हो।
और दूसरा यहाँ पे आपका डाउट्स हो सकता है कि अगर आपको ईमेल ना आए तो आपको कैसे यहाँ पे अब लॉगिन करना है। तो यहाँ पे जहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन है यहीं पे आपको ऑप्शन आएगा रीसेट पासवर्ड का। तो जैसे यहाँ पे रीसेट पासवर्ड का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पे आप लॉगिन कर सकते हो, अपना पासवर्ड चेंज करके आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। और बाकी जो भी नेक्स्ट अपडेट रहेगा आईसीआर की तरफ से आपको इसी चैनल पे यहाँ पे इन्फॉर्म किया जाएगा। बाकी आप अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ज्वाइन हो जाइए। हमारा टेलीग्राम चैनल बना है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को भी हेल्प मिल रही है काउंसलिंग को लेके, तो आप जल्दी से टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए। बाकी व्हाट्सएप ग्रुप भी हमारा बना है, बट वहाँ पे जो मेंबर्स हैं वो लिमिटेशन होती है व्हाट्सएप पे, तो वहाँ पे फुल हो गए हैं। बाकी आप इंस्टाग्राम पे जल्दी से फॉलो कीजिए। अगर आपका पर्सनली कोई डाउट्स है, कन्फ्यूजन है, तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, तो आपको ज़रूर वहाँ पे रिप्लाई मिलेगा। बाकी इंस्टाग्राम पे लाइव सेशन मेरा डेली रहता है, अगर कोई भी आपका डाउट्स हो आप लाइव में भी आ सकते हो, आपको वहाँ पर रिप्लाई मिल जाते हैं। और बाकी नए नई अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि दोस्तों समय समय पर मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।